नमस्कार बच्चों, आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करेंगे class eight SST social science की Worksheet नंबर ट्वेंटी को। यह आपकी twenty ninth of September 2021 की Worksheet रहेगी। आज की इस इजी Worksheet में हम हिस्ट्री के fifth chapter when people rebel को कंटिन्यू करेंगे, इसको डिस्कस करेंगे। ये इस चैप्टर का फर्स्ट पार्ट रहेगा। बात करेंगे पॉलिसीज़ की, British East India Company, British government की पॉलिसीज़ क्या थी और लोगों का एक्शन या फिर रिएक्शन क्या था, ये सब कुछ हम इस Worksheet में डिस्कस करेंगे। When people rebel, ये जो चैप्टर ये 1857 की रिवोल्ट पर बेस्ड है, अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति है उस पर बेस्ड है। इसको आप अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कह सकते हो, 1857 की रिवोल्ट कह सकते हो, या हिंदी में इसको बगावत भी कह सकते हैं। 1857 की रिवोल्ट जो होती है, पहली बार ऐसा होता है कि इंडियन जो थे वो एक साथ मिलकर के ब्रिटिश सरकार के खिलाफ उठ खड़े हुए थे। पहली बार इंडियंस थे वो फियरलेस लगे थे कि उनको डर नहीं लगता। पहली बार अंग्रेजों के पसीने छूट गए थे। पहली बार ऐसा हुआ था कि अंग्रेजों को अपनी नानी याद आ गई थी। पहली बार अंग्रेजों को लगा था कि भारतीयों को जितना हल्के में लिया जा रहा है उतने हल्के हैं नहीं। पहली बार अंग्रेजों को लगा था कि यहाँ पे पाँव जमाना है तो थोड़ा सा ध्यान से हमें चलना पड़ेगा। यानी ये सब कुछ 1857 की रिवोल्ट में होता है। यानी पहली बार जो भारतीय थे वो कोशिश करते हैं अंग्रेजों को अपने देश से निकालने के लिए। हालांकि that revolt was not a successful one, कामयाब नहीं होता, लेकिन बहुत कुछ हमें सीखने को मिलता है कि हाँ, अगर हम मिलकर के कोशिश करें तो उनको बाहर निकाला जा सकता है, उनको यहाँ से बाहर का रास्ता दिखाया जा सकता है। तो जो 1857 का रिवोल्ट था वो क्यों होता है, उसके रीज़न क्या थे, ओके, कॉजेज क्या थे, उसके दौरान जो मेन इवेंट्स क्या-क्या होते हैं और उसके कंसिक्वेंसेस क्या होते हैं, रिजल्ट्स क्या थे, ये सब कुछ हम इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। आज की इस Worksheet में हम डिस्कस करेंगे the causes of the 1857 revolt. 1857 revolt के कारण क्या थे, लोग जो थे वो नाराज़ थे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से। जैसे अगर हम बात करें रूलर्स की बात करें, फार्मर्स या पीजेंट्स थे, या जो सिपोइज थे, या जो आम लोग थे, वो सभी लोग अंग्रेजी सरकार से नाराज़ थे। तो नाराज़ क्यों थे ये हम इस Worksheet में फाइंड आउट करेंगे और यही 1857 की रिवोल्ट के बड़े कारण थे। Let's begin, चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस Worksheet की। सबसे पहले हम बात करेंगे Nawab lose their power. Nawab lose their power की नवाब है वो अपनी पावर को खो देते हैं। कैसे खोते हैं, क्यों खोते हैं, ये हमें समझना है। Since the mid eighteen century the Nawab and the Rajas had seen their power erode. कि एटीन सेंचुरी के बाद जो नवाब थे, राजा थे, उनको लगा कि उनकी शक्तियां धीरे धीरे उनके हाथ से फिसल रही हैं, गायब होती जा रही है। अब क्यों होती जा रही है? क्योंकि जब शुरुआत में जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी तो उन्होंने डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी को लेकर के आए थे। तब यही नवाब, यही राजा थे, जब दूसरे की शक्ति को छीना जा रहा था तो तालियां बजा रहे थे, वेल डन, अच्छा हुआ वो गया। लेकिन इन्हें पता ही नहीं चला कि कब उनका भी नंबर लग गया, क्योंकि सबका नंबर आता है।
तो अंग्रेजी सरकार थी, उन्होंने एक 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 करके सबका नंबर लगा दिया और धीरे धीरे अब जब उनका नंबर आया तो वो कुछ कर नहीं सकते थे, वो इतनी ज़्यादा वीक हो चुके थे। तो कैसे उनकी पावर थी वो इरोड होती है। First of all residents had been stationed in many courts. काफ़ी सारे कोर्ट्स जो थे, कोर्ट्स को हम बोल सकते हैं दरबार थे, वहाँ पे रेजिडेंट्स थे वो अपॉइंट किए गए थे। रेजिडेंट्स क्या थे? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के ऑफिशियल्स होते हैं जो उस कोर्ट में बैठते थे। और मेन जो उसके पीछे लॉजिक दिया गया था कि जो ट्रेड है, ट्रेड के डिस्प्यूट्स ना हो, इसके लिए रेजिडेंट्स है वो परमानेंटली कोर्ट में रहेंगे, ठीक, यानी कि कोऑर्डिनेशन के लिए। लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ कि इन्हीं रेजिडेंट्स ने उंगली करनी शुरू कर दी, टांग अड़ानी शुरू कर दी और ये एक्चुअल में एडमिनिस्ट्रेटर बन गए, एक्चुअल में रूलर यही बन गए, डिसीजन यही लेने लगे, यानी कि जो रूलर्स थे वो सिर्फ नाम के रह गए थे। ओके, तो यहाँ पे residents had been appointed in many courts and the freedom of the rulers reduced, और इससे जो रूलर्स की फ्रीडम थी वो धीरे धीरे कम हो चुकी थी, because major decisions were taken by these residents, क्योंकि बड़े डिसीजन थे वो यही लेते थे, कौन इवन किंग कौन बनेगा आगे वो भी यही डिसाइड करने लगे थे। उसके बाद their armed forces were disbanded, उनकी जो आर्म फोर्सेस थी वो डिस्पेंडेड मतलब भंग कर दी गई। उनको कह दी गई हम है ना, हमारी आर्मी है, हम हेल्प करेंगे, आपकी आर्मी की कोई नीड नहीं है। अब इससे क्या हुआ, जो राजा होते हैं, नवाब होते हैं, रूलर होते हैं, किंग होते हैं, आर्मी ही तो होती है, उसके बिना तो हर कोई है उनको डरा धमका सकता है, आंख निकाल सकता है। यही इनके साथ हुआ। उनकी आर्मी थी, their armed forces disbanded and their revenues and the territories taken away in stages, और धीरे धीरे करके उनकी जो रेवेन्यूज थी, उनकी जो टेरिटरीज थी, वो उनसे छीन ली जाती है। In this way they become the weaker, वो वीकर कमजोर हो जाते हैं। ओके, उनकी पावर्स है वो इरोड हो जाती है। तो ये कैसे किया, स्टेप बाय स्टेप किया गया था, एक एक करके किया गया था। तो यहाँ पर जो नवाब थे, जितने भी जो राजा थे, जो रूलर थे, वो किससे नाराज थे? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से नाराज थे, लेकिन कर कुछ नहीं सकते थे। हालांकि कुछ जो रूलर्स थे, many ruling families try to negotiate with the company to protect their interest. कुछ जो रूलिंग फैमिलीज थी उन्होंने नेगोशिएट करने की कोशिश की थी, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से बात करने की कोशिश की थी कि इस मसले को यहीं पे हम सॉल्व करते हैं। जैसे कि for example Rani Lakshmibai of Jhansi wanted the company to recognise her adopted son as the heir of kingdom after the death of her husband. जैसे रानी लक्ष्मीबाई थी, वो चाहती थी कि उनके एडॉप्टेड सन को, जो उनके हस्बैंड है उनकी डेथ के बाद राजा है, रूलर है, वो एडॉप्ट कर लिया जाए, उसको एक्सेप्ट कर लिया जाए। ओके, लेकिन ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी इस बात से मना कर देती है, यानी एटलीस्ट जो झांसी की रानी लक्ष्मीबाई है वो ट्राई करती है नेगोशिएट करने के। ऐसे ही Nana Sahib, the adopted son of the Peshwa Bajirao second, pleaded that he be given the father's pension when the latter died.
अब नाना साहिब है वो रिक्वेस्ट करते हैं कि इनके फादर की डेथ के बाद उनकी पेंशन है उन्हें मिलनी चाहिए, यानी वो अपने जो भी इंटरेस्ट थे उनके लिए वो कंपनी से रिक्वेस्ट करते हैं, नेगोशिएट करने की कोशिश करते हैं। बट क्या होता है, the company confident of its superiority and military powers turn down these pleas, यानी कि जितने भी ये रिक्वेस्ट थी उनको टर्न डाउन कर देती है, उनको मना कर देती है, सुनती भी नहीं है। क्यों? उन्हें लगता है कि हमारे पास पावर है और ये क्या कर सकते हैं हमारे लिए, ओके, कुछ नहीं कर सकते ये, क्योंकि ये पावरलेस है, इनके पास पावर नहीं है। तो ऐसा कुछ जो भी हो रहा था उसे एक चीज़ थी कि जो नवाब थे, राजा थे, वो एक तरीके से कंपनी के इन एक्शन से, इन पॉलिसीज से वो खुश नहीं थे। They were not happy with the company's policies, लेकिन कर नहीं सकते थे। They were waiting for the right time, right opportunities के लिए वेट कर रहे थे कि अगर मौका मिला तो वो चौका जरूर लगाएंगे। ऐसे ही उन्होंने उसके बाद जो मुगल एम्पायर था उनके साथ भी कुछ ऐसा ही किया था। उससे पहले उन्होंने जो अवध था उसको निशाने पे लेकर के आए। जैसे इन 1801 द सब्सिडरी, जो एक सब्सिडरी अलायंस होता था, एक तरीके की पॉलिसी थी, the subsidiary alliance was imposed on Awadh. Awadh पे उन्होंने सब्सिडरी अलायंस को इम्पोज कर दिया था। सब्सिडरी अलायंस क्या होता था कि जो अवध है या कोई भी स्टेट था वो अपनी खुद की आर्मी नहीं रखेगा, बल्कि उनकी जो प्रोटेक्शन की सारी गारंटी होगी वो होगी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की। आर्मी होगी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की और खर्चा लगेगा कौन करेगा, जितने भी कॉस्ट होगी वो दे गया वो ही स्टेट, वही स्टेट। यानी इससे क्या होता था, जो सेना पावरफुल होती थी, आर्मी बनती थी, वो बनती थी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की, पैसा लगता था उन्हीं लोकल रूलर्स का, और लोकल रूलर्स हो जाते थे पावरलेस क्योंकि उनकी आर्मी को डिसबैंड कर दिया जाता था। तो इस सब्सिडरी जो अलायंस था वो इम्पोज कर दिया जाता है अवध के ऊपर। बाद में इन 1856 it was taken over. उसके बाद 1856 में पूरे अवध के ऊपर ही कब्जा जमा लिया जाता है। एक्सक्यूज क्या दिया जाता है, governor general Dalhousie declare that the territory was being misgoverned and British rule was needed to ensure the proper administration. Dalhousie एक तरीके से यहाँ पे एक्सक्यूज देते हैं कि यहाँ पे मिसगवर्नेंस था, ठीक से शासन नहीं चल रहा था, इसलिए हमने सोचा कि ठीक से हम सिस्टम सेटअप करते हैं, तो इसलिए कंपनी रूल जरूरी था। तो यहाँ पर हमने देखा कि जितने भी एक एक करके जो भी रूलर्स थे, जो भी नवाब थे, राजा थे, वो कंपनी से नाराज होते गए थे because of the policies of the company. इसी तरीके से बात करें हम मुगल एम्पायर की, मुगल डायनेस्टी की, the company even began to plan how to bring the Mughal dynasty to an end. और धीरे धीरे करके उन्होंने प्लानिंग की कि मुगल डायनेस्टी है उसको भी हम खत्म कर देंगे। जैसे the name of the Mughal king was removed from the coins minted by the company, यानी जो कंपनी कॉइन्स को इश्यू करती थी उसे मुगल रूलर हैं उनके नाम हटा दिए गए शुरुआत में। उसके बाद in 1849 governor general Dalhousie announce that after the death of the Bahadur Shah Zafar the family of the king would be shifted out of the Red Fort and given another place in Delhi to reside. यानी कि 1849 में ये अनाउंसमेंट होती है कि बहादुर शाह जफर के बाद उनकी फैमिली रेड फोर्ट में नहीं रह पाएगी, उनको कहीं और जगह शिफ्ट कर दिया जाएगा। यानी कि यहाँ से एक प्लानिंग के साथ उनको हटाया जाता है। उसके बाद इन 1856 Governor General Canning, Lord Canning है, decided that Bahadur Shah Zafar would be the last Mughal king and after his death none of his descendants would be recognised as king and they would just be called princes, कि उनके बाद कोई भी सम्राट नहीं बनेगा, राजा नहीं बनेगा, ये लास्ट होंगे। यानी एक एक करके हर किसी को टारगेट किया जाता है। तो इसके कारण जितने भी ये रूलर्स थे, they were against the British policies, they were against the British East India Company के खिलाफ थे, यानी कि इससे नाराज थे। इसलिए जब 1857 में रिवोल्ट होता है तो ये सभी जो उनकी पॉलिसी से अफेक्टेड हुए थे वो उसी कंपनी के खिलाफ खड़े हो जाते हैं। इसी तरीके से जो अदर पार्ट्स थे हमारी सोसाइटी के, पीजेंट्स, सिपोइज, वो भी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की पॉलिसी से खुश नहीं थे। क्यों नहीं थे? चलिए उनके रीज़न भी फाइंड आउट करते हैं कि वो क्यों नाराज़ थे। The Indian sepoys in the employ of the company also had reasons for the discontent. It means वो भी डिसकंटेंटेड थे, वो भी असंतुष्ट थे। क्यों थे? Moreover some of the new rules violated their religious sensibilities and beliefs, कि कुछ ऐसे रूल्स थे जिससे उनकी जो रिलीजियस बिलीफ्स जो थे वो एक तरीके से अफेक्ट हो रहे थे, वायलेट हो रहे थे, यानी कि उनको लग रहा था कि उनके धर्म को नष्ट किया जा रहा है। जैसे in those days many people in the country believed that if they crossed the sea they would lose their religion and caste, कि उस वक्त ये माना जाता था कि अगर आप समुद्र के पार जाओगे, सी को क्रॉस करोगे तो आपका धर्म, आपका रिलीजन, आपकी कास्ट है वो नष्ट हो जाएगी, ठीक, आप उसको खो दोगे। So when in 1824 the sepoys were told to go to Burma by the sea route to fight for the company, many of them refused. कई ने मना कर दिया कि हम ऑर्डर को फॉलो नहीं करेंगे। उन्हें लगता था this is against their religious belief, उनके रिलीजियस बिलीफ के खिलाफ है। Though they agreed to go by the land route, हालांकि वो रेडी थे कि हम लैंड रूट से चले जाते हैं। दे वर सेवरली पनिश्ड, उनको पनिशमेंट दी जाती है। अब इससे क्या थे, जो इंडियन सिपाही थे वो नाराज़ थे कि उनको ज़बरदस्ती तंग किया जा रहा है, ज़बरदस्ती उनकी रिलीजन है उसको डिस्ट्रॉय करने की साजिश की जा रही है। साथ ही साथ उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन किया जाता था because they were not promoted, they were not given the promotion, उनको नहीं दिया जाता था। एंड देयर सैलरीज जो थी वो भी काफ़ी कम थी एज़ कंपेयर टू द जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी में जो ब्रिटिश एम्प्लॉयज़ थे, सिपोइज थे, उनके कंपेरिजन में सेम वर्क था लेकिन सैलरीज में डिफरेंस था। इसके साथ साथ उनके साथ मिसबिहेव भी किया जाता था, उनको कई तरीके से कह सकते हैं कि उनके लिए अब्यूजिव लैंग्वेज यूज़ की जाती थी। तो इन सब बातों से भी जो सिपोइज थे वो भी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी है उससे डिसकंटेंटेड थे, उनसे नाराज़ थे। इसी वजह से हम देखें तो पीजेंट्स थे, peasants their condition was not too good because of the high revenues, जो टैक्स थे, रेवेन्यूज थे, लगान थे, वो बहुत ज़्यादा थे। So their condition was too pathetic, बहुत पैथेटिक कंडीशन थी। तो वो भी उन इन सब के लिए रिस्पॉन्सिबल ठहराते थे कि जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी है वो हमारे बारे में नहीं सोच रही, तो वो भी नाराज़ थे।
इसके साथ साथ जो सोसाइटी की अगर बात करें, कॉमन पीपल की बात करें, तो वो भी नाराज़ थे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से। क्यों? क्योंकि काफ़ी सारी रिफॉर्म्स किए गए थे और उन रिफॉर्म में से हो सकता है कि बहुत सारी रिफॉर्म्स पॉजिटिव थे, लेकिन उस वक्त उनको पॉजिटिव वे से नहीं लिया गया था, क्योंकि लोगों को लगा कि ये उनकी कल्चर को डिस्ट्रॉय कर, करने की कोशिश करें। This the company allowed the Christian missionaries to function freely in its domain and even own land and property. जो क्रिश्चियन मिशनरीज थे, मिशनरीज मतलब जो ईसाई धर्म के प्रचारक थे, उनको देश में कहीं पे भी घूमने फिरने की आज़ादी दे दी गई। वो कोई भी प्रॉपर्टी को खरीद सकते थे, बिजनेस कर सकते थे, ट्रेड कर सकते थे। इससे इंडियंस को बुरा लगा, उनको लग रहा था कि ये उनके कल्चर को, उनके रिलीजन को डिस्ट्रॉय करना चाहते हैं। तो इससे भी इंडियंस थे वो थोड़े से नाराज़ थे कि ये हमारे ऊपर अटैक करें कि ठीक है, जहाँ तक ये रिसोर्सेज को यूज़ करें दैट वाज ओके, एडजस्ट किया, लेकिन अब तो हद हो गई, अब हम एडजस्ट नहीं करने वाले। Second, laws were passed to stop the practice of sati and encourage the remarriage of widows. Laws बनाए गए थे 1829 में, लॉज बनाया गया था to stop the practice of sati, sati system को बंद करने के लिए। अब ये अच्छी चीज़ थी, लेकिन इंडियंस को लगा कि हमारी कल्चर को डिस्ट्रॉय किया जा रहा है, इंटरफेयर करें हमारी कल्चर में, उंगली करें ये तो। इसी तरीके से इन 1856 में एक नया लॉ आता है, उसमें जो इंक्रेज किया जाता है विडो रीमैरिज को, विधवा के पुनर्विवाह को इंकरेज किया जाता है। इससे भी इंडियंस को लगा कि they are disturbing their own their culture, कि उनकी कल्चर को डिस्टर्ब करने की कोशिश करें। तो इससे भी इंडियंस थे वो डिसकंटेंटेड थे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से। नेक्स्ट है English language education was actively promoted. English language थी उसको प्रमोट किया गया था। इससे भी इंडियंस को लगा था कि they just wanted to destroy their language, उनकी लैंग्वेज है उनको वो डिस्ट्रॉय करना चाहते हैं। In 1850 a new law was passed which allowed the Indian who had converted to the Christianity to inherit the property of his ancestors. यानी कि 1850 में एक नया लॉ आता है, उसमें यह कहा गया था कि जो कन्वर्ट हुए क्रिश्चियनिटी में, चाहे वो किसी भी रिलीजन से हो, इंडियंस हो, तो उनको उनकी पेरेंट्स की जो प्रॉपर्टी उसमें उनका शेयर मिलेगा। इससे भी इंडियंस को लगता है कि यहाँ पर ये उनको कन्वर्ट करने के लिए एक तरीके से लालच दे रहे हैं। ओके, तो ये सारे रीजंस थे। इन सब कारणों से जो इंडियंस थे began to feel that the British were destroying their religion, their social custom and their traditional way of life की उनको डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करें। यानी हर जो हमारा सेक्शन था सोसाइटी का वो सभी डिसकंटेंटेड थे एंड उनको ऐसा लग रहा था कि ये जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी है उनका सब कुछ ख़त्म करना चाहती हैं, उनको स्पॉइल करना चाहते हैं। तो ये जो छोटे छोटे रीजन थे यही आगे चल के बड़े कोज बनते 1857 के रिवोल्ट के। ओके, तो ये था हमारा आज का content. Now let's move to the second segment और डिस्कस करेंगे इसी Worksheet पर बेस्ड कुछ इजी क्वेश्चंस को।
In today's worksheet total four questions are given. First जो हमारा क्वेश्चन दिया गया, why was the freedom of the local rulers getting reduced? जो लोकल रूलर्स हैं उनकी फ्रीडम थी वो धीरे धीरे छिनती जा रही थी, क्यों? First, the residents were posted in many courts by East India Company. काफ़ी सारी जो कोर्ट्स थे वहाँ पर जो ईस्ट इंडिया कंपनी है वो रेजिडेंट्स को अपॉइंट करती है, रेजिडेंट्स जो ब्रिटिश ऑफिशियल्स थे उनको अपॉइंट किया जाता है एंड ग्रेजुअली स्लोली वो एडमिनिस्ट्रेटर बन जाते हैं, तो यहाँ से उनकी आज़ादी है वो छिन जाती है। Second, the local rulers armies were disbanded. उनकी आर्मीज को डिसबैंड कर दिया जाता है, यानी कि भंग कर दिया जाता है, ख़त्म कर दिया जाता है, इससे भी रूलर्स थे वो पावरफुल नहीं रहते। Third, the rights to collect revenue were taken away from them. और जो उनसे जो राइट टू कलेक्ट रेवेन्यू को कलेक्ट करने के राइट्स थे वो भी स्लोली स्लोली उनसे ले लिए जाते हैं, ग्रेजुअली उनसे ले लिए जाते हैं। तो इससे एक तरीके से जो हमारे लोकल रूलर्स थे वो सिर्फ नाम के रह गए थे, पावर नहीं थी उनके पास। सेकंड जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, चलिए उसको देखते हैं। How did the company and the Mughal rulers, जो कंपनी है वो मुगल डायनेस्टी या मुगल रूलर्स को कैसे ख़त्म करती है? First of all the company, first of all the Mughal emperor, the name of the Mughal emperor was removed from the coins issued by the company. सबसे पहले जो कंपनी कॉइन्स को इश्यू करती थी उसे मुगल एम्परर का नाम हटा दिया। उसके बाद the British East India Company announce that the Bahadur Shah Zafar would be the last Mughal emperor and after his death the members of the emperor's family would be shifted from the Red Fort. उसके बाद ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी वो अनाउंस करती है कि बहादुर शाह जफर है वो लास्ट मुगल एम्परर होंगे और उनकी डेथ के बाद उनकी फैमिली को भी इस रेड फोर्ट से बाहर शिफ्ट कर दिया जाएगा। तो ये एक तरीके से स्टेप बाय स्टेप साजिश थी कि कैसे हम मुगल डायनेस्टी को ख़त्म करेंगे। तो यहाँ पर भी हमने देखा कि कैसे जो रूलर्स जो अगेंस्ट थे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के, तो उसके ये कारण थे कि उनकी पॉलिसी से ये सभी सेटिस्फाई नहीं थे। Now let's move to the next question, जो हमारा थर्ड क्वेश्चन रहेगा, why were the peasants and sepoy discontented in company rules? जो पीजेंट्स थे, जो सिपोइज थे, वो खुश नहीं थे कंपनी के रूल से, क्यों? फर्स्ट है द सोल्जर्स और the sepoys were dissatisfied due to due to the religious sentiments being hurt and discrimination. यानी कि जो सोल्जर्स थे, जो सिपोइज थे, वो डिससेटिस्फाई क्यों थे? कि उनके जो रिलीजियस सेंटिमेंट्स थे बीइंग हर्ट, उनको हर्ट किया जा रहा था, यानी उनके लगता था कि उनके रिलीजन में इंटरफेयर किया जा रहा है, तो इससे वो नाराज़ थे। एंड सेकेंड, डिस्क्रिमिनेशन बहुत ज़्यादा था। जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की आर्मी थी उसमें सेम वर्क के लिए, सेम पोजीशन के लिए जो सैलरी थी वो डिफरेंट थी। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के जो एम्प्लॉयज़ थे उनकी सैलरी ज़्यादा थी, तो इस बात से भी नाराज़ थे। फार्मर्स क्यों नाराज़ थे? The farmers were dissatisfied because of the high revenue. Revenue बहुत ज़्यादा था, टैक्स लगान बहुत ज़्यादा था, इसलिए फार्मर्स थे वो भी खुश नहीं थे because their condition was too pathetic and they held responsible British East India Company for everything. उन्हें लगता था कि सब कुछ इसी कंपनी के कारण हो रहा है। Now let's move to the next question, fourth one को देखते हैं।
फोर्थ हमें क्वेश्चन दिया गया कि why did the many Indians feel that the British East India Company were destroying their traditional way of life. कई लोगों को ऐसा लगता था कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी उनकी ट्रेडिशनल लाइफ को, उनके कल्चर को डिस्ट्रॉय कर रही है। ऐसे क्यों लग रहा था? First, the East India Company had given freedom to Christian missionaries to work freely. उन्होंने एक फ्रीडम दे दी थी क्रिश्चियन मिशनरीज को कि वो फ्रीली वर्क कर सकते हैं, यानी कि क्रिश्चियनिटी को एक तरीके से फैला सकते हैं। इससे इंडियंस थे वो इस पॉलिसी से खुश नहीं थे, ओके, डिससेटिस्फाई थे। Second, laws were made for the practice of the sati and the widow remarriage के लिए लॉज बनाए गए थे। सो इस बात से भी इंडियंस जो थे वो डिससेटिस्फाई थे। Third, English language was promoted by the British. जो ब्रिटिश थे वो इंग्लिश लैंग्वेज को प्रमोट करते हैं, इससे भी इंडियंस को ऐसे डाउट होता है, उनको ऐसे लगता है कि ये उनकी कल्चर को, उनकी लैंग्वेज को डिस्ट्रॉय करना चाहते हैं। तो ये तीन बड़े कारण थे जिसके कारण इंडियंस जो थे, due to all this Indians started feeling that the British were destroying their culture और द ट्रेडिशनल लाइफस्टाइल को डिस्ट्रॉय करना चाहते हैं। तो ये थी हमारी आज की ईजी और इम्पोर्टेंट Worksheet. आई होप सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो, ये Worksheet अच्छी लगी तो इस वीडियो, इस Worksheet को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आप अपनी स्टेटस के ऊपर लगा सकते हो, आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हो, क्लासरूम जो आपके क्लास ग्रुप है उनमें आप शेयर कर सकते हो। और हाँ, कभी-कभी एक छोटा सा कमेंट जरूर कीजिएगा, क्योंकि इससे थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है, पता चलता है कि हमारा ये जो कंटेंट है, ये जो वीडियो है, वो कौन से स्कूल में दिल्ली के किस कोने तक पहुंच पा रहा है। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।